स्बभभ बच्चों आज हम कच्छा साथ के विद्यार्थिवें के लिए हि्दू व्याकरण players अन्य का सब्द लेकर प्रस्ट उत्क पहे हैं मिए अब अवस्था का एक अर्थ निकलता है आउ, दूसरा अर्थ निकलता है दसा और तीसरा अर्थ है इस्थीतें तो यहाँ एक सब्द है अवस्था और इसके अनेक अर्ष निकलते हैं जैसे आयू दसा इस्थीती इसी को अनेकार्थक सब्द कहते हैं आईए अब अनेकार्थक सब्द की हम परिवासा देख लेते हैं, तो अनेकार्थक सब्द की परिवासा इस्तकार है बचों, एक से अधिक अर्थ रखने वाले सब्द, अनेकार्थक सब्द कहलाते हैं, जैसे अंग, अंग का एक अर्थ हुआ अंश, और दूसरा अर्थ है शर दूसा अब रहन देखते हैं पत्र, पत्र मनें पत्ता, चिठ्ठी, और समाचार पत्र, तो अंग सब्द के अनेकर्थ है है जिसे अंश और सरी, इसे तरह पत्र के भी अनेकर्थ निकलते हैं, से पत्ता, चिठ्ठी, अनचार पत्र, तो यह अनेकर्था सब्द है, आगे कुछ अन्य प्रमुक अन्यकार सक्षब्दों को देखते हैं अंक का अन्यकार सक्षब्द है गोल संख्या और नाटक का एक भान दूसा संथ है अंतर इसका न्यकार सक्षब्द है भेड भीतर अगला सब्द है अवस्था आयू जशा और इस्थिति अगला सब्द है आहि आहिमीज सूर्य अगला सब्द है आहिका अन्यकार सक्षब्द है खाया जाने वाला एक फल और दूसा आर्थ है साधारंड अगला सब्द है कुल का अन्यकार सक्षब्द है वन्स पूरा गुल का अन्यकार सक्षब्द है शिच्छ भारी और एक ग्रह का नाम अंकट का अन्यकार सक्षब्द है घड़आ घटना अगरा सब्द है पर्ठट पर्ठक अवश्ट्र और , अंबर अगला सब्द है पै पैकाने कार सब्द है जल और पैकाने कार सब्द है जल और पैकाने कार सब्द दूद तो इस तरह पैकाने कार सब्द है जल और दूद अगला है बाल बाल मुतलब बालक, बाल मुतलब केश, तो यहाँ बाल का अनेकार सक्सब्द है बालक और केश, बाल का अनेकार सक्सब्द है बाल टिना, हिस्सा और दड़, हर, हर का अनेकार सक्सब्द हरिमाने विश्णु, हरिमाने बंदर, और हरिमाने क्रिष्ण भी है, अगला है मध, मध का अनेकार सक्सब्द है शहद, मध मने शराव, और मध का बसंत, तो इस तरह मध का अनेकार सक्सब्द है शहद, शराव और बसंत, अगला सब्द है वर, वर का अनेकार सक्सब्द स्रेश्ट, दूना, और वरदान, अगला सब्द है अंबर, अंबर का अनेकार सक्सब्द है आकास, और वस्त्र, अब अगला सब्द है कनक, कनक का सोना, धतूरा, तो इस तरह आपने आज अनेकार सक्सब्द, उसकी परिवासा और अने तमाम प्रमुख अनेकार सक्सब्दों के विश्वे में जाना, आज के लिए इतना ही धन्यवाद,